परमिश्वर हमारा रक्षक है भजन सहिता इंक्यान बे अंत्याय जो परमप्रधान के छाय हुए इस्थान में बैठा रहे वह सर्वशक्तिमान की छाया में ठिकाना पाएगा मैं यहवा के विशय कहूंगा वह मेरा शरन इस्थान और कड़ है वह मेरा परमिश्वर है मैं उस पर भुरुसा रखूंगा वह तुझे बहलिये के जाल से और महामारी से बचाएगा वह तुझे अपने पंखों की आड़ में ले लेगा और तो उसके परों के निचे शरन पा तू ना रात के भैसे डरेगा और ना उस तीर से जो दिन को उड़ता है ना उस मरी से जो अंधीरे में फैलती है और ना उस महारोग से जो दिन दुबहरी में उझाडता है तेरे निकट हजार और तेरी देने और दस हजार गिरेंगे परन्तु वह तेरे पास न आएगा परन्तु तु अपनी आँखों से दुष्टी करेगा और दुष्टों के अंद को देखीगा ही यह हुआ तु मेरा शरण स्थान ठहरा है तु ने चोपर अपरद्धान को अपना धाम मान लिया है इसलिए कोई भी पत्ती तुझ पर ना पड़ेगी ना कोई दुख तेरे निरे के निकट आएगा क्योंकि वह अपने दूतों को तेरे निम्मित आग्या देगा कि जहां कहीं तु जाए वे तेरी रक्षा करें वे तुझ को हाथों हाथ उठा लेंगे ऐसा नहों कि तेरे पावों में पत्थर से ठेस लगे तु सी और ना को कुछलेगा तु जवान सी और अजगर को लटाडेगा उसने जो मुझसे इसने ही किया है इसलिए मैं उसको छुडाओगा मैं उसको उची इस्थान पर रखोगा क्योंकि उसने मेरे नाम को चान लिया है जब वह मुझको बुकारे तब मैं उसकी सुनूगा संकट में मैं उसके संग रहूंगा मैं उसको बचाकर उसकी महमा बढ़ाऊंगा मैं उसको दिरखाईू से तरप्त करूंगा और अपने किया हुए उद्धार का दर्शन दिखाऊंगा ति वचन को आप रोज सुने और इसे याद कीजिए आप कहीं भी आते जाते समय इस वचन को बोल सकते हैं और इस वचन से परमिशर आपको ब्लैस करें और आशिश दें इस वचन को शेर करें परमिशर आपको आशिश दें